हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का real FLC fantasy loss cover के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। भारत वर्सेज ऑस्ट्रेलिया के बीच में पहला टी ट्वेंटी मुकाबला और इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग का फर्स्ट प्राइज है डेढ़ करोड़। अगर आपको डेढ़ करोड़ रुपए जीतने हैं तो आपको छह ऐसे खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर रखने होंगे जो आप सोच रहे हैं कि ये खिलाड़ी इस मैच के अंदर फ्लॉप रहेंगे, लेकिन वही छह खिलाड़ी इस मैच के अंदर सौ परसेंट चलेंगे और वही खिलाड़ी आपको इस मैच के अंदर डेढ़ करोड़ रुपए जिताने वाले हैं। अगर आप ऐसे छह खिलाड़ी यानी कि जिनका सिलेक्शन परसेंटेज जीरो परसेंट से लेकर तीस चालीस परसेंट है, ऐसे अगर आप छह खिलाड़ी अपनी ड्रीम टीम के अंदर ले रहे हो तो फिर इनकी जगह पर आपको सत्तर अस्सी या नब्बे परसेंट वाले खिलाड़ी अपनी टीम से ड्रॉप करने पड़ेंगे। वे खिलाड़ी कौन से होंगे वे भी आपको इस वीडियो के अंदर बताया जाएगा। कौन सा खिलाड़ी चलेगा, कौन सा खिलाड़ी फ्लॉप रहेगा और कौन सा खिलाड़ी ट्रम्प प्लेयर की भूमिका निभाएगा, कौन सा खिलाड़ी कैप्टन वाइस कैप्टन रहेगा। लेकिन इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखते हैं तो आप में से तीन से लेकर चार सदस्यों के पास बहुत बेहतरीन मौका है पहले ही टी ट्वेंटी मैच के अंदर ग्रैंड लीग जीतने का। देखिए दोस्तों, आप मैच से पहले क्या करते हैं कि खिलाड़ियों के पिछले पांच साल के रिकॉर्ड देखते हैं या पिछले पांच मैचों के रिकॉर्ड देखते हैं या हेड टू हेड रिकॉर्ड देखते हैं। क्रिकेट के आंकड़ों से फैंटेसी के ऊपर आप कभी नहीं जीत सकते। अगर आपको फैंटेसी के ऊपर जीतना है तो आपको जरूरत है सिर्फ फैंटेसी की प्रेडिक्शन की, और फैंटेसी की प्रेडिक्शन क्या होती है वो आपको इस वीडियो के अंदर पता चलेगा। इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं तो दोबारा आप किसी दूसरे की वीडियो नहीं देखेंगे, सिर्फ fantasy loss cover की वीडियो पूरा देखेंगे, क्योंकि ये होती है असली Dream11 की प्रेडिक्शन और इस तरीके की प्रेडिक्शन से जीती जाती है ग्रैंड लीग। अगर आपको विश्वास नहीं है तो वीडियो पूरा देखो, जैसे आपको बताया जाए उस तरीके से टीम बनाओ और फिर देखना कि आपकी ग्रैंड लीग में किस तरीके से रैंक आती है। सबसे पहले जितने भी सदस्य इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि हमें आपसे कोई पैसा नहीं चाहिए, बस आपका साथ चाहिए, आपका प्यार चाहिए। तो अपना साथ और प्यार देने के लिए सब्सक्राइब के बटन पर जरूर क्लिक कर देना। सब्सक्राइब करना इतना जरूरी है, आप ये समझ लीजिए कि ग्रैंड लीग जीतने के लिए आपका पहला कदम है इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना। तो सीधी सी बात है, अगर आप इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग जीतना चाहते हैं तो सबसे पहले इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपको जिताने की जिम्मेदारी मेरी है। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि इस मैच के अंदर कौन से खिलाड़ी ट्रम्प प्लेयर की भूमिका निभाएंगे। अगर मैं पिच की कंडीशन की बात करूं तो बैलेंस पिच है। एवरेज स्कोर की अगर मैं बात करूं तो पौने दो सौ के आसपास यहाँ पर एवरेज स्कोर रहेगा और ये स्टेडियम है विशाखापट्टनम का। मैं आपको बता दूं कि जो पिच की फाइनल कंडीशन है वो कंडीशन पता चलता है टॉस टाइम के वक्त। तो जो भी इस मैच की फाइनल पिच कंडीशन होगी वो आपको Telegram चैनल के ऊपर बता दिया जाएगा। अगर आपको टीम नहीं बनानी आती है, आप लॉस में हैं, प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, बनी बनाई हुई कंप्लीट टीम बिल्कुल फ्री लेना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram चैनल के ऊपर जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
एक बात का खास ध्यान रखिएगा कि जो लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है उसी लिंक के ऊपर क्लिक करके और आपको इस Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन होना है। आपको सर्च करके Telegram पर नहीं जुड़ना है, क्योंकि हमारे नाम से बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो आपको फेक स्क्रीनशॉट दिखाकर आपसे पैसे भी मांग सकते हैं। हम किसी से न तो आज तक हमने पैसा लिया और न कभी पैसा लेंगे। अगर आपको ग्रैंड लीग जिताएंगे, स्मॉल लीग जिताएंगे तो बिल्कुल फ्री टीम देकर जिताएंगे। तो आपके लिए सबसे ज़रूरी है इस Telegram चैनल के ऊपर जुड़ना और इस Telegram चैनल के ऊपर जुड़ने के लिए लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यहाँ पर एक तो आपको फाइनल पिच रिपोर्ट बता दी जाएगी टॉस होने के बाद में। टॉस होने के बाद में आपको अलग से ट्रंप खिलाड़ी भी यहाँ पर दिए जाएंगे जिनका सिलेक्शन जीरो से तीस चालीस परसेंट होगा, वे ट्रंप खिलाड़ी भी आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। उसके बाद स्मॉल लीग की बनी बनाई हुई कंप्लीट टीम मिलेगी, कैसे आपको खेलना है, कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, यानी कि फैंटेसी से संबंधित ए टू जेड जानकारी आपको सिर्फ इसी Telegram चैनल के ऊपर मिलने वाली है। तो इस Telegram चैनल के ऊपर अभी के अभी जुड़ जाइएगा। आइए दोस्तों अब बात करते हैं इस मैच के अंदर कौन से खिलाड़ी ट्रंप प्लेयर की भूमिका निभाएंगे। जो नए सदस्य हैं मैं उनको बता दूं, काफी लोग नहीं जानते होंगे कि ट्रंप खिलाड़ी कौन से होते हैं। ट्रंप खिलाड़ी वे होते हैं जिनका सिलेक्शन परसेंटेज जीरो परसेंट से लेकर चालीस परसेंट होता है, जिन्हें आप अमूमन अपनी टीम से ड्रॉप करते हैं। और वही खिलाड़ी जो पहली रैंक पर टीम आती है उस टीम के अंदर चार से छह खिलाड़ी आपको देखने को मिलते हैं। और इस मैच के अंदर छह ऐसे खिलाड़ी होंगे जिनका सिलेक्शन परसेंटेज जीरो से चालीस परसेंट होगा और वे खिलाड़ी आपको ग्रैंड लीग इस मैच के अंदर जिताने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहां पर बता दूं कि कौन से खिलाड़ी इस मैच के अंदर ट्रंप प्लेयर की भूमिका निभाने वाले हैं। अगर मैं भारत की तरफ से बात करूं तो तिलक वर्मा है, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बात करूं तो टिम डेविड है। और प्लेइंग इलेवन का जहां तक सवाल है तो प्लेइंग इलेवन के ऊपर अपना दिमाग खर्च करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि टॉस होने के बाद में प्लेइंग इलेवन आपको Dream11 खुद भी दे देगा। आपको सिर्फ खिलाड़ियों के ऊपर ध्यान देना है, इससे ज़्यादा आपको अपना दिमाग जो है वो व्यर्थ नहीं करना है। इस बात का थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद फिर प्रसिद्ध कृष्णा है और फिर यहाँ से एस अबाउट आपकी टीम के अंदर एज ए ट्रंप प्लेयर की भूमिका निभा सकता है। और छठा खिलाड़ी है आपके पास के रिचर्डसन। तो ये जैसे आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं टोटल आपके पास नौ खिलाड़ी हैं जो इस मैच के अंदर नौ में से कोई पांच या छह खिलाड़ी आपकी टीम के अंदर एज ए ट्रंप प्लेयर की भूमिका निभाने वाले हैं। इन नौ में से कौन से खिलाड़ी आप अपनी टीम के अंदर ले सकते हैं? देखिए इन नौ में से ये पूरी तरह से फिक्स है कि इनमें से पांच या छह खिलाड़ी जो पहली रैंक पर टीम आएगी उस टीम के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। तो कितना आसान हो गया आपके लिए ग्रैंड लीग की टीम बनाना। अब इनमें से नौ में से अगर हमें पांच या छह खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर रखने हैं तो वो आप किस तरीके से रखेंगे, इनमें से सबसे ज्यादा चलने के चांस किन खिलाड़ियों के है वो मैं आपको बता देता हूँ। पहले नंबर पर है एम शॉर्ट, क्योंकि ऊपर बैटिंग करने के लिए भी आएगा और गेंदबाजी भी ये खिलाड़ी आपको करके देने वाला है। उसके बाद में बेनरोफ आपका दूसरा ट्रंप खिलाड़ी रहेगा। तीसरे खिलाड़ी की अगर मैं बात करूं तो एन एल्स आपका तीसरा ट्रंप खिलाड़ी रहने वाला है।
और चौथे खिलाड़ी की अगर मैं बात करूं तो यहां से तिलक वर्मा आपका चौथा खिलाड़ी है जो आपके लिए ट्रंप प्लेयर की भूमिका इस मैच के अंदर निभाने वाला है। इस मैच के अंदर आपको टीम कैसे बनानी है, देखिए एक तो आप हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा कि ग्रैंड लीग के अंदर आप 20 टीम बनाकर लगा सकते हैं, लेकिन आपको 20 टीम बनानी नहीं है, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप टीम बनाएंगे उतने ज़्यादा आप पजल होंगे, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। मैक्सिमम 5 से 6 टीम ही आपको बनानी है और उन टीमों का कॉम्बिनेशन आपको सही से बना लेना है। तो 5 से 6 टीम जैसे आप बना रहे हैं तो आपको क्या करना है कि एक टीम के अंदर जैसे ये 4 ट्रंप खिलाड़ी हैं, इन 4 ट्रंप खिलाड़ियों को अपनी टीम में स्थान देना है। और उसके बाद में आपको क्या करना है कि जो इसके बाद में जो दूसरी टीम होगी उस टीम के अंदर आपको 5 ट्रंप खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर रखने हैं। तो पहली टीम के अंदर जैसे ये 4 ट्रंप खिलाड़ी मैंने आपको बता दिए हैं कि ये 4 ट्रंप खिलाड़ी आपकी पहली टीम के अंदर रहेंगे। और उसके बाद में जो इसके अगली टीम होगी जो पाँच नंबर दो, दो नंबर की जो टीम होगी उस टीम के अंदर आपको क्या करना है कि एक ट्रंप खिलाड़ी आपको ऐड और कर लेना है, या तो आप रिचर्डसन को ऐड कर सकते हैं या फिर टिम डेविड को आप ऐड कर सकते हैं। तो दूसरी टीम के अंदर आपके पास ये 5 ट्रंप खिलाड़ी हो गए और तीसरी टीम के अंदर आपको टिम डेविड को अपनी टीम के अंदर स्थान दे देना है। तो आपके पास टोटल 6 ट्रंप खिलाड़ी हो गए। इस तरीके से आपको 6 ट्रंप खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर रखने होंगे इस मैच के अंदर। अब अगर आप इनमें से 4 से लेकर 6 ट्रंप खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर ले रहे हैं तो इनमें से कौन से खिलाड़ी को आप अपनी टीम से ड्रॉप करेंगे? अब आपको ड्रॉप करने हैं 70, 80 या 90% वाले खिलाड़ी, तो वे कौन से खिलाड़ी होंगे जो जिन्हें आपको ड्रॉप करना अनिवार्य रहेगा, वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। स्पेशली मैं आपको बताना चाहूंगा कि जिन्होंने अब तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको जिताने की जिम्मेदारी मेरी है। प्रत्येक मैच के अंदर आपको इस तरीके से प्रेडिक्शन करके दूंगा, प्रत्येक मैच के अंदर आपके पास चांस होगा मेगा ग्रैंड लीग जीतने का। जैसे आपको बताया जाए आपको वैसे खेलना है और उस तरीके से अगर आप खेलोगे 100% आपको कोई रोकने वाला नहीं होगा ग्रैंड लीग जीतने से। 100% आप ग्रैंड लीग जीतेंगे। लेकिन इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके और Telegram चैनल के ऊपर जरूर जुड़ना पड़ेगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब दोस्तों हम यहाँ पर क्या करेंगे कि एक मेगा ग्रैंड लीग की अपनी टीम बनाकर देखेंगे कि इस मैच के अंदर मेगा ग्रैंड लीग की टीम किस तरीके से बनने वाली है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस मैच के अंदर आपके लिए 1 लाख रुपए का फ्री गिववे भी है। इस गिववे के अंदर आप प्रत्येक सदस्य को अपनी टीम बनाकर जरूर लगाना है। जीरो एंट्री है और मैच खत्म होने के बाद में कुछ न कुछ आपको जीतने को जरूर मिलेगा। इसके लिए क्या करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहां पर लिंक दिया हुआ है VISION11 का, उस लिंक पर क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है VISION11। डाउनलोड करने के बाद में आपको रेफरल कोड REALFLC जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये रेफरल कोड डालकर अपना अकाउंट बना लेना है, जिससे आपको पाँच सौ रुपये का वेलकम बोनस मिलेगा और फर्स्ट टाइम डिपॉजिट पर आपको 100% बोनस मिलेगा। तो सभी सदस्य इस गिववे के अंदर अपनी टीम बनाकर अभी के अभी लगा दीजिए, क्योंकि ये कॉन्टेस्ट बहुत जल्दी फुल हो जाएगा।
उसके बाद में अगर आपके पास थोड़े से पैसे हैं तो आप एक काम और कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस मैच के अंदर 100 परसेंट हम पाँच लाख से पंद्रह लाख रुपए तक जीतें, तो जो भी चार पांच टीम आप Dream11 की ग्रैंड लीग में लगा रहे हैं, सेम टीम को कॉपी करके VISION11 की ग्रैंड लीग के अंदर आपको लगाना है। क्यों लगाना है ये जान लीजिए, क्योंकि अगर आपके 11 खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस करेंगे तो आप Dream11 पर पहले नंबर पर आएंगे, तो आपको डेढ़ करोड़ जीतने को मिलेगा। अगर एक दो खिलाड़ी की वजह से मिस हुए तो Dream11 के ऊपर आपको हज़ार पाँच सौ या दो सौ रुपये मिलेंगे, इससे ज़्यादा नहीं मिलेंगे। लेकिन उसी टीम को VISION11 के ऊपर इस मैच के अंदर पाँच लाख रुपए से लेकर पंद्रह लाख रुपए तक आसानी से मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर कंपटीशन बहुत कम है। यहाँ पर आप ये मान लीजिए कि अगर आपके नौ से दस खिलाड़ी अच्छी परफॉर्मेंस कर लेते हैं तो भी आपकी टीम यहाँ पर पहले नंबर पर जरूर आएगी। तो इस तरीके से आपको खेलना है, क्योंकि फैंटेसी आपके दिमाग का खेल है। इसके अंदर जितना ज़्यादा आप दिमाग लगाएंगे उतने ज़्यादा आपके पास चांस है यहाँ पर ग्रैंड लीग जीतने के। स्मॉल लीग की बनी बनाई हुई टीम मैं Telegram चैनल के ऊपर दूंगा, उससे आपको सिर्फ VISION11 के ऊपर खेलना है, क्योंकि यहाँ पर अट्ठाईस परसेंट आपकी जीएसटी नहीं लगेगी, आर्टिफिशियल कॉन्टेस्ट नहीं बनते और स्मॉल लीग में एंट्री फीस बहुत कम है। तो सबसे पहले सभी सदस्य VISION11 को डाउनलोड कर लीजिए, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो अब चलिए दोस्तों, हम यहाँ पर ग्रैंड लीग की अपनी कंप्लीट टीम बनाकर देखते हैं कि किस तरीके से बनने वाली है इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग की टीम। तो हम यहाँ से क्या करेंगे कि भारत की तरफ से विकेट कीपर ले लिया ईशान किशन, उसके बाद सूर्य कुमार यादव और ट्रेड हेड को अपनी टीम में ले लेते हैं, ऋतुराज गायकवाड़ हो गया, यशस्वी जायसवाल हो गया, मैक्सवेल शायद इस मैच के अंदर खेलेंगे नहीं, और अगर खेलते हैं तो जैसे मैक्सवेल और अक्षर पटेल को अपनी टीम में ले लिया, फिर यहाँ से एडम जाम्पा को ले लिया, अर्शदीप सिंह को अपनी टीम के अंदर हमने स्थान दे दिया। तो हमारे पास यहाँ पर उसके बाद में अगर मैं बात करूँ तो देखिए आपके पास अलग चॉइस है, मैथ्यू वेड की एक चॉइस है और उसके बाद में फिर यहाँ से रवि बिश्नोई की आपके पास एक अच्छी चॉइस है। तो ये जो आप टीम देख रहे हैं ये आपकी है सेफ टीम, यानी कि आप ये भी कह सकते हैं कि ये आपकी स्मॉल लीग की टीम है, यानी कि तीन मेंबर और चार मेंबर कॉन्टेस्ट की आपकी ये स्मॉल लीग की टीम है। इस टीम से हमें क्या करना है कि एक टीम से चार खिलाड़ी ड्रॉप करने हैं, दूसरी टीम से पांच और तीसरी टीम से इनमें से छह खिलाड़ी हमें ड्रॉप करने हैं और उनकी जगह पर खिलाड़ी कौन से लेने हैं जो आपको ट्रंप खिलाड़ी मैंने दिए थे। मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे मैंने आपको यहाँ पर ट्रंप खिलाड़ी दिए स्टार्टिंग में, उन खिलाड़ियों में से किसी खिलाड़ी का मान लीजिए कि सिलेक्शन परसेंटेज जैसे प्रसिद्ध कृष्णा है, लाइन में पाने के बाद में इस खिलाड़ी का अगर सिलेक्शन चालीस परसेंट से ऊपर चला जाता है तो ये ट्रंप खिलाड़ी की सूची से बाहर हो जाएगा खिलाड़ी। इसकी जगह पर हमें कौन सा खिलाड़ी रिप्लेस करना है वो आपको Telegram चैनल के ऊपर बताया जाएगा। इसलिए कहता हूँ कि Telegram चैनल के ऊपर जुड़ना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले Telegram चैनल के ऊपर आप जरूर जुड़िएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जैसे हमने ये टीम बनाई है, इस टीम से हमें पहली टीम के अंदर चार खिलाड़ी ड्रॉप करने हैं। तो इसके अंदर हमें चार खिलाड़ी कौन कौन से ड्रॉप करने हैं वो जान लीजिए। जैसे मान लीजिए पहला खिलाड़ी आपका सूर्य कुमार यादव है, इस खिलाड़ी को आपने ड्रॉप कर दिया। उसके बाद दूसरा खिलाड़ी अर्शदीप सिंह को एक टीम से ड्रॉप कर दिया।
और तीसरे खिलाड़ी की अगर मैं बात करूँ तो जैसे मैक्सवेल को ड्रॉप कर दिया आपने। और चौथे खिलाड़ी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ से ऋतुराज गायकवाड़ और ईशान किशन, इन दोनों में से किसी एक खिलाड़ी को अपनी टीम से ड्रॉप कर देना है। तो ये आप, हमने जैसे चार खिलाड़ी अपनी एक, एक नंबर टीम से हमने ड्रॉप कर दिए, तो इनको जैसे हम यहाँ से ड्रॉप कर देते हैं, आपके सामने मैं यहाँ पर ड्रॉप करके और फिर एक टीम आपको यहाँ पर बनाकर दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आपको मेगा grand league की अपनी टीम बनानी है। और यहाँ से जैसे आप देखेंगे कि हमने अब तक तीन खिलाड़ी अपनी टीम से ड्रॉप कर दिए हैं। यहाँ से ऋतुराज गायकवाड़ को अपनी टीम में ले लेते हैं, ईशान किशन को अपनी टीम से ड्रॉप कर देते हैं और यहाँ से मैक्सवेल को ड्रॉप कर दिया। तो पहली टीम के अंदर जैसे हमने सात अपनी टीम के अंदर फिक्स खिलाड़ी ले लिए हैं, अब हम चार ट्रंप खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर लेने वाले हैं। तो चार ट्रंप खिलाड़ी कौन से रहेंगे वो चलिए, पहला एम शॉर्ट हो गया आपका पहला ट्रंप खिलाड़ी हो गया, दूसरा ट्रंप खिलाड़ी आपका तिलक वर्मा हो गया, उसके बाद ये तीसरा ट्रंप खिलाड़ी बेनड्रोफ हो गया और एन एल्स हो गया। तो ये आपके पास आपकी बनती है टीम नंबर एक, ठीक है। ये आपने पहली टीम बना ली। अब इस टीम के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन कौन से खिलाड़ी रहेंगे वो जान लीजिए। पहली टीम के अंदर आप एम शॉर्ट को कैप्टन करके ट्रेविस हेड और मैथ्यू वेड, इन दोनों में से किसी एक को आप वाइस कैप्टन कर सकते हैं। ये आपकी पहली चॉइस रहेगी। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि हेड को कैप्टन करके और इन तीन गेंदबाजों में से किसी एक गेंदबाज को आप वाइस कैप्टन कर सकते हैं पहली टीम के अंदर। भारत की तरफ से अगर किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हैं तो जैसे जायसवाल को आप कैप्टन करके अक्षर पटेल या फिर रवि बिश्नोई में से किसी को वाइस कैप्टन कर सकते हैं, या फिर ट्रेविस हेड को आप इसके साथ वाइस कैप्टन कर सकते हैं। इस तरीके से आपको बनानी पड़ेगी इस मैच के अंदर टीम। अब दूसरी टीम के अंदर आपको क्या करना है कि जैसे यहाँ से गायकवाड़ को अपनी टीम से हमने ड्रॉप कर दिया, अब हमें एक खिलाड़ी और लेना है अपनी टीम के अंदर जो हमारी टीम के अंदर एज ए ट्रंप प्लेयर की भूमिका निभाएगा। वो खिलाड़ी कौन सा हो सकता है, या तो आप चाहें तो एम कुमार के साथ जा सकते हैं या फिर प्रसिद्ध कृष्णा के साथ आप जा सकते हैं। तो यहाँ से जैसे एक टीम के अंदर प्रसिद्ध कृष्णा के साथ हम चले जाते हैं। ये आपकी बनेगी दूसरी टीम। इस टीम के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन किस खिलाड़ी को करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन की वही चॉइस रहेगी। एम शॉर्ट को आप यहाँ पर कैप्टन करके प्रसिद्ध कृष्णा या रवि बिश्नोई में से किसी एक को वाइस कैप्टन कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ से चाहें तो यशस्वी जायसवाल या तिलक वर्मा में से किसी एक को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। ये आपकी दूसरी टीम बन गई है। और तीसरी टीम के अंदर आपको क्या करना है कि जैसे एम शॉर्ट को आपने कैप्टन किया है तो एक टीम से आप क्या करेंगे कि एम शॉर्ट को अपनी टीम से ड्रॉप कर देंगे। यहाँ से जैसे एम शॉर्ट को ड्रॉप कर दिया, मैक्सवेल को ले लिया, फिर भी हमें एक ट्रंप खिलाड़ी अपनी टीम से टीम के अंदर लेना होगा। ट्रेविस हेड की जगह पर आप यहाँ पर चाहें तो जैसे डेविड को अपनी टीम के अंदर आप स्थान दे सकते हैं। इस टीम के अंदर आपके पास छह ट्रंप खिलाड़ी हो चुके हैं। इस टीम के अंदर आपको क्या करना है कि जैसे ट्रेवि, ट्रेविस हेड आपका सॉरी टिम डेविड आपका ट्रंप खिलाड़ी है, इस खिलाड़ी को आप कैप्टन या वाइस कैप्टन की सूची में ले सकते हैं और इसके साथ फिर आप ग्लेन मैक्सवेल को कैप्टन या वाइस कैप्टन इस मैच के अंदर कर सकते हैं। और एक टीम आपको ऐसा बनाना है जैसे हमारे पास यहाँ पर पीछे जो हमने बड़े खिलाड़ी ड्रॉप किए हैं, जैसे ईशांत किशन को हमने यहाँ से ड्रॉप किया है और उसके बाद में फिर यहाँ पर गायकवाड़ को ड्रॉप किया है, सूर्य कुमार यादव को ड्रॉप किया है। ऐसे खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर लेकर और इन बड़े खिलाड़ियों को अपनी टीम के अंदर कैप्टन या वाइस कैप्टन ले लेना है, जिससे कि ये बड़े खिलाड़ी चले तो भी हमें कोई नुकसान ना उठाना पड़े। और इस मैच के अंदर बहुत बेहतरीन मौका है आपके पास ग्रैंड लीग जीतने का, लेकिन जैसे बताया उस तरीके से आपको खेलना पड़ेगा। लाइनअप आने के बाद में स्पेशल ट्रम्प खिलाड़ी आपको Telegram चैनल के ऊपर दिए जाएंगे, या तो Telegram चैनल पर दिए जाएंगे या फिर इंस्टाग्राम के ऊपर आपको दिए जाएंगे, तो वहाँ पर भी आपको ज़रूर फॉलो करना है। अभी जाइए वहाँ पर फॉलो कीजिए और इस मैच के अंदर चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जिन्होंने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब अभी की अभी कर दीजिए। इस मैच के अंदर बहुत बेहतरीन है, मौका है आपके पास ग्रैंड लीग जीतने का। तो ये थी छोटी सी जानकारी, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। Thank you very much.